रोहित शर्मा विश्व कब 2023 में भारत को खिताब दिलाने में नाकाम रहे लेकिन अब रोहित आईपिल 2024 में अपनी टीम को चैंपियन बनाना चाहते हैं हाला कि रोहित को अब तक मुंबई इंडियन्स की कप्तान की तौर पर ही देखा जाता रहा है लेकिन अपने नित्रत्व में रोहित ने मुंबई इंडियन्स को पाँच बार चैंपियन बनाया है अब जानकारी सामने आ रही है कि रोहित आईपिल 2024 में मुंबई इंडियन्स की नहीं बल्कि किसी और टीम की कप्तानी करते नजर आ रहे हैं हाला कि इस खबर में कितनी सच्चाई है ये कोई नहीं जानता आईपिल 2024 से पहले खबर आ रही है कि रोहित शर्मा मुंबई इंडियन्स की कप्तानी छोड़कर गुजरात टाइटन्स की कप्तानी करते नजर आएंगे दूसरी और खबर ये अभी है कि मुंबई इंडियन्स आईपिल के नए सीजन के लिए हार्दिक पंडिया को फिर से टीम में शामिल कर सकती है पिछले दो आईपिल सीजन में रोहित शर्मा की कप्तानी कुछ खास नहीं रही है और वह बल्ले से भी कुछ खास कमाल नहीं कर पाए है ऐसे में फ्रेंचाइजी अब ट्रेडिंग विंडो के जरिये रोहित को गुजरात टाइटन्स से ट्रेड कर सकती है